Hello dear children and welcome to Mint Talk India. आज के इस वीडियो में हम पढ़ रहे हैं आपके NCERT class third math magic का chapter number seven time goes on, और हम समय के बारे में इस चैप्टर में और भी ज़्यादा पढ़ेंगे। ये चैप्टर थोड़ा बड़ा है इसलिए इस चैप्टर को मैंने बहुत सारे पार्ट्स में डिवाइड किया है। This is part one of the chapter. इस चैप्टर के बाकी सभी पार्ट्स के Video Links आपको इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, या फिर आप क्लास थर्ड मैथ मैजिक का प्लेलिस्ट भी देख सकते हैं Mint Talk India channel में। But before we start today's class, here is a short introduction about me. So let us start our beautiful chapter Time Goes On. मतलब समय कभी किसी के लिए ठहरता नहीं, समय चलता ही जाता है। हमारी घड़ी का कांटा हमेशा घूमता ही रहता है और हमें समय के अनुसार सारे काम कर लेने चाहिए। तो यहाँ पे स्टार्टिंग में, चैप्टर के स्टार्टिंग में जो स्टोरी दिया हुआ है, उल्टा पुल्टा टाइम, मतलब हर चीज़ अगर समय के अनुसार नहीं होगा तो कैसा होगा दिखने में। इस स्टोरी में कुछ वर्ड्स रेड कलर में लिखा है तो वो रॉन्ग वर्ड्स है, हमें फिल इन द ब्लैंक्स में करेक्ट वर्ड लिखना है। तो रीड करना स्टार्ट करते हैं। As the sun sets Sumana wakes up. क्या हम लोग सूरज के सेट होने के बाद नींद से जागते हैं? बिल्कुल भी नहीं। As the sun rises we wake up. What a lovely evening. No. नींद से जागकर हम बोलते हैं कितना खूबसूरत सुबह है। It is a lovely morning. She washes her face fast in two hours. क्या हम टू आवर्स में अपना मुंह धोते हैं? मुंह धोने के लिए तो बहुत कम समय लगता है। कुछ ही मिनट्स के अंदर हम अपना फेस वॉश कर लेते हैं और उसके बाद सुमना बाहर चली जाती है। She goes straight to the bird's nest. Sumana के घर के पास एक बर्ड का नेस्ट है और वहाँ पे कुछ अंडे दे रखे थे बर्ड्स ने। सुमना इन अंडों को डेली देखती थी। She has been watching the eggs for a last few months. अंडों में से बेबी बर्ड्स को बाहर निकलने में क्या मंथ्स लगते हैं? बहुत सारे महीने? बिल्कुल भी नहीं। कुछ ही दिनों में ही अंडे में से बेबी बर्ड्स बाहर आ जाते हैं। तो यहाँ पे फ्यू डेज होना चाहिए था। She was waiting for the baby birds to come out. लेकिन तभी अंडों के पास कौन आता है? But before she can blink her eye, अपने पलकों को वो एक बार भी झपका पाती इन अ वीक। क्या एक वीक लगता है हमें हमारे पलकों को झपकाने के लिए? बिल्कुल भी नहीं। सिर्फ एक मोमेंट में ही हम अपने पलकों को झपका लेते हैं। और तभी क्या होता है? A cat jumps on the tree. The mother bird cries loudly. Mummy चिड़िया जोर से चिल्लाती है और सुमना उसकी हेल्प करने के लिए तुरंत ही कैट को वहां से भगा देती है। As the cat jumps it hits a big green mango. जैसे ही बिल्ली जंप करती है एक मैंगो को जाके टच करती है और ये मैंगो धड़ाम से उसके ऊपर गिरता है, धूम। मैंगो को जमीन पे गिरने में कितना समय लगता है? इन टू डेज? बिल्कुल भी नहीं।
सेकेंड्स के अंदर मैंगो ऊपर से नीचे गिर जाता है। In two seconds it was on the ground. Oh how sad, the mango is still not fully ripe. ये आम तो अभी पका ही नहीं था कि ज़मीन पे आके गिर गया। It needed one more year to become sweet. क्या मैंगो को एक साल लग जाएगा पीला बनने में, पक जाने में, मीठा हो जाने में? बिल्कुल भी नहीं। घर में भी हम अगर मैंगो को रख देंगे तो कुछ वीक्स में ही कच्चा मैंगो पक जाता है। ये सब हो ही रहा था तभी सुमना की सिस्टर ने उसे बुलाया। Are you still not hungry? Come and eat hot upma for dinner. सुबह के टाइम उठी थी ना सुमना, तो क्या हम डिनर करते हैं उस समय? No, we have our breakfast in the morning. So wasn't this story a funny story? ये इसलिए था क्योंकि जो कलर में वर्ड्स थे वो रॉन्ग थे और हमने उन वर्ड्स को करेक्ट करके लिखा। इसी पिंक बॉक्स में से वर्ड्स को सेलेक्ट कर हमने ऑलरेडी इस स्टोरी को ठीक कर लिया। तो बात ऐसी है कि कौन सा चीज़ करने में कितना टाइम लगता है, कितना समय लगता है, how long does it take. क्या आपने अपने घर में किसी को कभी स्वेटर बुनते हुए देखा है, या फिर किसी मिल में किसी कपड़े को वीविंग करते हुए, क्या कभी किसी पॉटर को पॉट बनाते हुए देखा है? कितना टाइम लग जाता होगा एक मटका बनाने के लिए? आपको स्कूल आने के पहले नहाने के लिए कितना समय लगता है? घंटों लग जाते हैं या फिर कुछ ही मिनट्स के अंदर आप अपना नहाने का काम पूरा कर लेते हैं? तो हमारे टेक्स्ट बुक में एक टेबल है जिसमें कुछ चीज़ें लिखनी है जो कुछ मिनट्स के अंदर हो जाती हैं। उसके बाद ऐसी चीज़ें जिन्हें करने में कुछ घंटे लग जाते हैं और ऐसी चीज़ें जिन्हें करने में बहुत सारे दिन लग जाते हैं। तो हमें उन चीज़ों के बारे में लिखना है। तो सबसे पहले मिनट्स के अंदर हम नहा लेते हैं, मिल्क बॉईल कर लेते हैं, एक गिलास पानी पी लेता है, एप्पल खा लेते हैं, चाय बना लेते हैं, पॉपकॉर्न बना लेते हैं, एक बलून को फुला लेते हैं, राइस बना लेते हैं, एक्सेट्रा। मिनट से भी ज़्यादा समय होता है आवर्स, घंटा। तो ऐसी कौन सी चीज़ें हैं जो बहुत सारे घंटे लग जाते हैं? तो जैसे एक कपड़े के टुकड़े से अगर किसी को शर्ट, कुर्ता, पजामा बनाना हो तो उसके लिए बहुत सारे घंटे लग जाते हैं। दही जमाना है तो एक पूरा रात लग जाता है, एक पूरा स्कूल डे, बहुत सारे घंटे होते हैं उसे स्पेंड होने में। पेंटिंग अगर कोई बना रहा है, एक केक बना रहा है, स्प्राउट बना रहा है, डोसा का बैटर बना रहा है या फिर कोई स्पेशल करी बना रहा है, इसके लिए भी बहुत सारे आवर्स लग जाते हैं। उसी तरीके से घंटे से भी ज़्यादा बड़ा लंबा टाइम होता है दिनों का टाइम। तो ऐसी कौन सी चीज़ें हैं जो बहुत सारे दिन लग जाते हैं? टू निट अ स्वेटर, किसी साड़ी को वीव करने में, बनाना को कच्चे से पकने में, एक बिल्डिंग को बनने में, मैंगो को भी पकने में और उसके बाद आपके हेयर को भी लंबा ग्रो करने में बहुत सारे दिन लग जाते हैं।
Now think of some other things. ऐसी कितनी चीज़ें हैं जो हम एक झटके में सेकंड्स के अंदर ख़त्म कर देते हैं। जैसे हमारी आंखों का झपकना, झपका के देखिए हो गया ना ख़त्म, तो एक सेकंड के अंदर हो जाता है। अगर हम स्माइल करते हैं एक सेकंड के अंदर हमारे दांत बाहर आ जाते हैं। अगर हम मेडिसिन पी रहे हैं, कड़वा मेडिसिन, तो वो एक सेकंड के अंदर हम उसे निगल जाते हैं ताकि हमें कड़वा फील ना हो। अगर पेट से एप्पल गिर रहा है तो एक सेकंड के अंदर वो नीचे आ जाता है। हाथों से क्लैप करने में और हार्ट को बीट होने के लिए भी एक सेकंड जितना कम समय चाहिए होता है। अगर आप घड़ी को ध्यान से देखेंगे तो घड़ी में जो कांटा आपको हिलता हुआ नजर आता है वो सेकंड का कांटा होता है, और वो जो एक बार हिल रहा है वो एक सेकंड, दूसरी बार हिल रहा है तो दूसरा सेकंड, तीसरा बार हिल रहा है तो तीसरा second. This is called one second. इसी तरीके से जब वो 60 सेकेंड्स पूरा कर लेता है तब जाके घड़ी का एक मिनट पूरा होता है। घड़ी में ये जो छोटे-छोटे लाइंस हमें दिखाई दे रहे हैं ये वन मिनट के लाइंस है, और घड़ी का ये जो मिनट वाला आर्म है ये एक से दूसरे मिनट के कांटे तक जाता है और वन मिनट पूरा होता है तब। और यही मिनट का कांटा जब 60 मिनट्स पूरे कर लेता है तब जाके घड़ी में वन आवर पूरा होता है। घड़ी का जो ये छोटा वाला आर्म है दैट इज आवर हैंड. एक दिन में कितने आवर्स होते हैं? आफ्टर 24 आवर्स तब जाके एक दिन पूरा हो जाता है। और कितने दिन पूरा होने पे वन मंथ होता है? 30 नहीं तो 31 डेज जब पूरे हो जाते हैं तब जाके वन मंथ पूरा हो जाता है। कितना लॉन्ग टाइम है ना। तो इस ग्रीन कलर के टेबल में हम ये लिखेंगे कि कौन सी चीज़ें हैं जो महीनों तक पूरा होते हैं, which takes about months to complete. जैसे किसी भी क्रॉप को छोटे प्लांट से बड़े प्लांट तक ग्रो होने में महीने लग जाते हैं। सीजन के बदलने में बहुत सारे महीने लगते हैं ना। समर सीजन हमें मार्च अप्रैल से थोड़ी थोड़ी गर्मी फील होना स्टार्ट होता है। मई जून जुलाई अगस्त तक भी हमें गर्मी फील होती है। उसके बाद जाके रेनी सीजन आता है। टाइम से रिलेटेड नेक्स्ट एक गेम है आपके लिए खेलने को। आपको एक बॉल उछालना है ऊपर, क्लैप करना है अपने हाथों से। क्लैप करने के लिए कितना टाइम लगता है? लगभग अबाउट अ सेकेंड। और जैसे ही क्लैप खत्म होता है वैसे ही ये बॉल नीचे भी आ जाता है। आपको बॉल को नीचे गिरने से बचाना है, कैच कर लेना है। नेक्स्ट हम टेक्स्ट बुक में पढ़ेंगे हाउ ओल्ड आर वी, हम कितने बड़े हो चुके हैं। आपने ज़रूर अपने बचपन की बेबी एज की फोटो देखी होगी जब आपकी मम्मी आपको हॉस्पिटल से लेकर आई थी। कितने क्यूट बेबी थे ना आप तब। और आज आपकी एज कितनी है? Maybe you are seven और एट इयर्स ओल्ड नाउ. अच्छा, आज आपकी मम्मी का एज कितना है? Maybe your mother is twenty eight years old. आप अपनी नानी माँ से भी पूछिए, my mother's mother's age today, maybe she is 48 और 50 years old. Next is my mother's age when I was born. जब आप छोटे से बेबी थे, यानी कि मान लीजिए अभी आपकी एज 8 है, तो 8 इयर्स अगो जब आप बॉर्न हुए थे तब आपकी मम्मी कितनी एज की थी? मम्मी की एज अभी 28 है, क्या हम इसमें से 8 माइनस कर सकते हैं?
ये आप अपनी मदर से भी पूछ के लिख सकते हैं। That time maybe your mother was 20 years old. और उसी तरीके से जब आप बॉर्न हुए थे, what was your mother's mother's age. जब आप छोटे बेबी बॉर्न हुए थे तब आपकी नानी माँ का एज कितना था। तो नानी अभी 48 है, 8 साल पहले मतलब 8 माइनस कितना एज रहा होगा उनका। We can do 48 minus 8, that comes out to be 40 years. तो हम एज निकालने के लिए भी सब्ट्रैक्शन और एडिशन कर सकते हैं। अब एक सोचने वाला सवाल, जब आपकी नानी 48 इयर्स की थी तब आपकी मदर 28 इयर्स की थी। आपकी मदर जब बॉर्न हुई थी तब वो ज़ीरो एज की थी, है ना, क्योंकि हम अपना फर्स्ट बर्थडे तब मनाते हैं जब हम 1 ईयर कंप्लीट करते हैं। बॉर्न होते ही हम उसे ज़ीरो ही मानेंगे। तो क्या बता सकते हैं कि, कि जब आपकी मम्मा बॉर्न हुई थी, जब वो ज़ीरो इयर्स की थी 28 इयर्स पहले, तब आपकी नानी कितने एज की थी? क्या हम 48 में से 28 को सब्ट्रैक्ट कर सकते हैं? वही हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, माय मदर्स मदर्स एज, मेरी नानी माँ का age when my mother was born. जब मेरी मम्मा बॉर्न हुई थी, जब वो छोटी सी बेबी थी ज़ीरो एज की, तब मेरी नानी माँ का जो एज था वो था टू ज़ीरो ट्वेंटी ईयर्स। और इसे भी हमने इस तरीके से सब्ट्रैक्शन करके निकाला। There is a beautiful puzzle also. Irfan की मम्मी जो है, she is twice as old as him. Twice का मतलब मल्टीप्लाई बाई 2। इरफान जितना भी एज का है उसकी मम्मी मल्टीप्लाई बाई 2 करने से जो भी आता है उतनी एज की है। She is also 20 years older than him. और इरफान की मम्मी इरफान से 20 इयर्स ज़्यादा बड़ी हैं। मतलब इरफान के एज में अगर हम ऐड कर देंगे 20, तब जाके मम्मी का एज आ जाएगा। क्या आप गेस कर सकते हैं इरफान और हिज मम्मी का एज? तो देखिए 20 में अगर हम 20 ऐड कर देते हैं तो हमें 40 मिल जाता है। और ये 40 नंबर जो है ये 20 में मल्टीप्लाई बाई 2 करने से भी मिलता है, है ना। तो मम्मी का एज है 40 और इरफान का एज है 20। नेक्स्ट हमारे टेक्स्ट बुक में है बर्थ सर्टिफिकेट। जब भी कोई भी बेबी बॉर्न होता है तो उसे एक सर्टिफिकेट मिलता है हॉस्पिटल से, और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट होता है। इसमें लिखा होता है कि कौन से ईयर में, कौन से जगह में एक बेबी बॉर्न हुआ है, उस बेबी का नेम क्या है, क्या वो बॉय बेबी है या फिर गर्ल बेबी। गर्ल बेबी के लिए हम फीमेल लिखते हैं और बॉय बेबी के लिए हम मेल लिखते हैं। वो कौन से डेट में बॉर्न हुआ था, डेट, मंथ एंड ईयर लिखा हुआ रहता है, वर्ड्स में भी लिखा हुआ रहता है।
वो बेबी कौन से प्लेस में बॉर्न हुआ है, उसके मम्मी पापा का क्या नाम है, और इसे हॉस्पिटल में रिकॉर्ड किया जाता है और फिर आपके स्टेट डिस्ट्रिक्ट में भी रिकॉर्ड किया जाता है। इसे डेट ऑफ रजिस्ट्रेशन भी बोलते हैं और एक रजिस्ट्रेशन नंबर भी मिलता है। और इसीलिए ये डॉक्यूमेंट इतना इम्पॉर्टेंट है। जब भी आप एडमिशन के लिए जाते हैं किसी स्कूल या कॉलेज में, ये डॉक्यूमेंट आपको दिखाना पड़ता है। तो इसी के ऊपर हमारा क्वेश्चन वन है, two five two thousand two. Two thousand two तो ईयर है, टू डेट है और ये फाइव मंथ है। अगर आप जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून को वन टू थ्री फोर ऐसे सीरियली ऑर्डर में लिखेंगे तब आपको मंथ का नंबर मिल जाएगा। मई फाइव नंबर का होता है, इसीलिए टू फाइव टू थाउजेंड टू का मतलब है सेकेंड मई टू थाउजेंड टू को ये वाला बेबी जो है जिसका नाम बिंसी रखा गया था, ये बेबी बॉर्न हुआ था। वही हमारा क्वेश्चन है, Binsi was born on two dash in the year two thousand two. हमें यहाँ पे मंथ लिखता है and that is the month of May. Question number two is how old will Binsi be. Binsi कितनी बड़ी हो जाएगी ऑन सेकेंड मई 2008। देखिए सेकेंड मई को उसका बर्थडे आ जाएगा फिर से। बिंसी 2002 में बॉर्न हुई थी, उसका एज हम ज़ीरो मानेंगे और उसका फर्स्ट बर्थडे कब आएगा? 2003 में आएगा, वो वन ईयर की होगी। उसी तरह 2004 ईयर में टू इयर्स की हो जाएगी, 2005 में थ्री इयर्स की हो जाएगी, 2006 में फोर इयर्स की, 2007 में फाइव इयर्स की, 2008 में वो सिक्स इयर्स की हो जाएगी। सो, इस क्वेश्चन का आंसर है how old will Binsi be on second May 2008, she will be six years old. लेकिन इस चीज़ को निकालने का एक और तरीका भी है, ऐसे इतना लंबा नहीं लिख के हम एक सब्ट्रैक्शन कर सकते हैं। फ्यूचर वाला बड़ा वाला ईयर कौन सा है? 2008, और वो बॉर्न कब हुई थी? 2002। तो 2008 से हम 2002 अगर सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो हमें क्या मिलता है? 8 minus two is six, zero minus zero is zero, zero minus zero is zero, two minus two is two. तो हमें क्या आंसर मिल गया जल्दी से? Six years, and that is our answer. कभी-कभी ये गैप बहुत बड़ा होता है तो हम one year one year one year करके जंप नहीं कर सकते, उस समय इस तरीके से सब्ट्रैक्शन करके आंसर निकालना ज़्यादा ईजी होता है। जैसे हमारे अगले क्वेश्चन में ही पूछ रहे हैं how old she will be in the year 2052। अब 2002 से हम कितना जंप करके 52 तक जाएंगे? आसान यही है कि हम 2052 ईयर में से, क्योंकि ये बड़ा है, हम 2002 को सब्ट्रैक्ट कर देंगे। 2 minus two is zero, five minus zero is five, zero minus zero is zero, two minus two is two. तो हमारा आंसर क्या आया? फाइव जीरो फिफ्टी ईयर्स ओल्ड की होगी बिंसी 2052 ईयर में। And question number 4, On what date will she be 8 years old? 8 years old वो तभी पूरा करेगी जब वो 8 इयर्स का हैप्पी बर्थडे मनाएगी। तो बिंसी 2002 में बॉर्न हुई थी और 8 इयर्स की वो कब होगी? 8 इयर्स के बाद। दैट मीन्स 8 इयर्स अगर हम ऐड कर देते हैं इसमें तो हमें मिल जाएगा कौन से साल में? 8 plus 2 is 10, 1 carry, 1 plus 0 is 1, 0 plus nothing is 0, 2 plus nothing is 2. So the year 2010 Binsi will be 8 years old. और डेट कौन सा होगा? सेकेंड मई 2010 को। मई मंथ का नंबर है 5, तो 2/5/2010 हम डेट, मंथ और ईयर के बीच में ऐसा लाइन डालते हैं। In this date Binsi 8 years का बर्थडे मनाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, how many months old was Binsi on second August 2002? Date के बीच में हम डॉट भी लगा सकते हैं लाइन के अलावा। अब हम पूछ रहे हैं कि वो इस डेट में बॉर्न तो हुई थी, लेकिन उसके बाद सेकेंड अगस्त 2002 में वो कितने मंथ ओल्ड थी। तो उसके लिए भी हम फ्यूचर वाला जो डेट है वो क्योंकि बाद में हुआ है वो बड़ा है, इसलिए हम उसे ऊपर लिखेंगे। जिस डेट में वो बॉर्न हुई थी उसे नीचे लिखेंगे। अब हम कर देंगे इसे सब्ट्रैक्ट। अगस्त का जो नंबर होता है उसे आप चेक भी कर सकते हैं, 8 नंबर का मंथ होता है। सो 2000 से 2000 सब्ट्रैक्ट करेंगे तो 0 ही आएगा। 8 में से 5 सब्ट्रैक्ट करेंगे तो 3 आएगा, 2 में से 2 सब्ट्रैक्ट करेंगे तो 0 आएगा। तो हमारा आंसर क्या आया? नंबर जो आया वही आंसर है, that is 3। Binsi will be 3 months old. 3 months की क्यूट सी बेबी होगी बिंसी सेकेंड अगस्त 2002 में। उसके बाद वाला question, how many years old is Binsi now? अभी कौन सा साल चल रहा है? आज, आज का समय चल रहा है 2023 ईयर। तो हम आज के समय के हिसाब से निकालेंगे कि बिंसी अभी कितने साल की है। तो रूल हमारा सेम है, जब सेकेंड मई 2023 ईयर का उसका बर्थडे आएगा तब वो अपना कंप्लीट ईयर करेगी। तो इसे हम ऊपर लिखेंगे। और वो बॉर्न कब हुई थी? सेकेंड मई 2002 में बॉर्न हुई थी, जिसे हम सब्ट्रैक्ट कर देंगे। 3 माइनस 2 इज 1, 2 माइनस 0 इज 2, 0 में से 0 माइनस 0, 2 में से 2 माइनस 0, 5 में से 5 माइनस 0, 2 में से 2 माइनस 0। तो क्या नंबर हमारे पास आया? 2 1 21। क्वेश्चन नंबर 7 है, after how many months of her birth was the certificate issued? वो बॉर्न हुई थी मई के महीने में और उसका जो बर्थ सर्टिफिकेट था वो कब इशू हुआ था, मतलब वो कब उसके पेरेंट्स को दिया गया था। उसके लिए हम दोबारा बर्थ सर्टिफिकेट की तरफ चलते हैं। जो इशूइंग वाला डेट है वो देखिए एकदम नीचे लिखा हुआ है 5/8/2002।
एट का मतलब होता है अगस्त का महीना। 5 अगस्त 2002 को यह सर्टिफिकेट इशू हुआ था। अब वो मई में बॉर्न हुई थी और सर्टिफिकेट मम्मी पापा को अगस्त में मिला, तो कितने महीने बाद मिला? तो मई से जून तक होता है वन मंथ, जून से जुलाई तक होता है अनदर वन मंथ, जुलाई से अगस्त में होता है अनदर वन मंथ। तो टोटल वन टू थ्री मंथ्स लग गए। या फिर हम अगस्त 2002 से माइनस कर सकते हैं मई 2002, इसमें भी हमें थ्री ही आंसर आएगा, थ्री मंथ्स।
उसके बाद क्वेश्चन नंबर एट है, what is the registration number of her birth certificate. तो वो भी बर्थ सर्टिफिकेट में लिखा हुआ होता है, this is the number eight one five slash zero two. Similarly अपने पेरेंट्स से अपने बर्थ सर्टिफिकेट को देख के टेक्स्ट बुक में गिवन ये सभी इंफॉर्मेशंस आपको मिल जाएंगे। I hope this will be very interesting for you. Next हम कैलेंडर के ऊपर एक स्पेशल मैजिक ट्रिक पढ़ेंगे, but in our part 2 video. So stay tuned, we will meet very soon. Till then thank you very much, bye bye.